चौदहफेरे के प्रथम भाग में हमने सुना कि पहाड़ का ब्राह्मण कर्नल शिवदत्त, जो कर्नल नहीं है किंतु लोग उसे कर्नल के नाम से ही जानते हैं, कैसे अपनी पत्नी को और अपनी पुत्री को पहाड़ पर छोड़ करके कलकत्ते में एक विलासी जीवन जी रहा है। उसकी पत्नी अपने मायके में अपनी भाभी द्वारा बहुत प्रताड़ित हो रही थी और अचानक एक दिन अपने भाई से कह करके वो कलकत्ते आ पहुंचती है। अब आगे, जब nandi अपने पति के द्वार पर आकर खड़ी हुई तो पति का वैभव देखकर दंग रह गई। नेपाली दरबान ने गेट पर ही रोक दिया। क्या है माँ जी, किससे मिलना है? साहब से, उसने कहा था। साहब तो इतनी भिनसार किसी से नहीं मिलते, आप बैठिए। उसने एक बेंच खींच दी थी। ऐसे मिलने वाले दिन रात आया करते थे और कभी कभार तो साहब बाहर ही बाहर उनकी मांगे पूरी कर उन्हें भीतर बुलाए ही बिना रफा दफा कर देते। साहब से कहो मालकिन आई है, मैं बाहर नहीं बैठूंगी। प्रभुत्वपूर्ण डगे भरती वह भीतर चली गई। ऊंची ऊंची घुमावदार सीढ़ियां थीं। एक एक मोड़ पर पीतल के बड़े बड़े फूलदान थे। दीवारों पर बड़ी बड़ी पीतल और चांदी की मणि तस्वीरें थीं। सबसे ऊपर की सीढ़ी पर एक विशाल आईना दीवार पर टंगा था। उसमें अपना प्रतिबिंब देखकर नन्ही अहिल्या ताली पीटकर चीखने लगी, अम्मा देखो तुम हम, अम्मा देखो तुम हम। और शायद उसी का कंठ सुनकर ड्रेसिंग गाउन डालकर कर्नल बाहर निकल आया। पति को देखकर nandi और nandi को देखकर कर्नल दोनों स्तब्ध थे। गुलाबी ऊन की कंछोपा टोपी और टखनियों तक झूलते फ्रॉक को एक हाथ से समेटकर अहिल्या मूछों वाले रोबदार अजनबी पिता को देखकर मां का आंचल पकड़ सहम कर सिमट गई। बहुत क्रोधित हो जाने पर पति की परिचित मुद्रा nandi ने पहचान ली। वह उसके दुस्साहस पर क्रोध से थर थर कांपता कुछ देर तक मौन खड़ा रह गया। फिर एक अवज्ञा मिश्रित विद्रूप से बोला, देखो आ गई हो, अब भुगतना भी पड़ेगा। यहाँ तुम्हें जैसे भी रखूंगा रहना होगा, समझी? क्या आने से पहले एक बार पूछ भी नहीं सकती थी? कितना कुछ कहना चाहती थी nandi. उसने अपनी शिकायतों को दो के पहाड़े की तरह रट रट कर कई रातें काट दी थी, पर आज पति को सामने देखकर उसका समस्त साहस दुम दबाकर भाग गया। जाओ उधर जाकर बैठ जाओ, कर्नल ने एक कमरे की ओर इशारा किया। बेटी को एक प्रकार से खींच कर ही आंसुओं से अंधी बनी आंखों से मार्ग टटोलकर वह कमरे में पहुंची। अहिल्या उसी तरह सहमी सिमटी चुपचाप बैठी थी। माँ के आंसू उसके लिए कोई नवीन वस्तु नहीं थे। रात दिन वह माँ को इसी प्रकार बिसूरती देखती आई थी।
फिर मामी के कठोर स्वभाव ने उसके नन्हे हृदय को बहुत कुछ वय से पूर्व ही समझा दिया था। माँ और मामी की चकचक के पश्चात प्रायः ही काम चलाऊ अलग्योझा हो जाता था। मामा के बच्चों से बोलने और खेलने पर कठोर प्रतिबंध लगा दिया जाता। अहिल्या माँ का आंचल पकड़ पकड़ पड़ोस में डोलती और जब उसकी माँ आंसू बहा बहा कर पास पड़ोस की बड़ी बूढ़ियों से अपनी दुर्भाग्य की कहानी का सस्वर पाठ करती, अहिल्या बैठी बैठी सुनती और घर लौटकर निराले में गुड़िया को गोद में ले लेकर काल्पनिक पुरखिनों के गुट को अपने दुर्भाग्य की कहानी की ठीक माँ के ही शब्दों में पुनरावृत्ति करती। उसके सलोने चेहरे पर हंसी से दूधिया बचपन की मिठास मिट गई थी। दोनों ममेरे भाइयों के गालियों के संकलन से उसने अपने ज्ञान कोश को यथेष्ट समृद्ध बनाया था और बड़े मौके से उनका सदुपयोग भी कर डालती थी। अम्मा, कौन था वह उल्लू का पट्टा जो तुम्हें ऐसे डांट रहा था? आने दे, मामा को साले को खूब पिटवा दूंगी, माँ को आश्वासन देकर उसने कहा और चट से nandi ने हाथ से उसका मुंह दाब दिया। कोई आ रहा था। नमस्ते माँ जी। गमछे को कंधे पर डाले उड़िया महाराज हाथ में ट्रे लिए उपस्थित था। एक प्लेट में कई बिस्कुट सजे थे। बिटिया के लिए गिलास में दूध है माँ जी, आप चाय पी लीजिए। सामान यहीं उठवा दूं सरकार? महाराज के विनय और सौजन्य से nandi की आंखें भर आईं। गले में रुलाई उमड़कर दम घोटने लगी। आज तक किसी ने उसे ऐसे शिष्ट स्वर में नहीं पुकारा था। भाभी के राज में बर्तन मलने वाली मेहरी भी छुड़ा दी गई थी। इसी से दोनों हाथों में काली दरारें उभर आई थी। मैं इन चीनी के बर्तनों में चाय शाय नहीं पीवे हूँ, बिटिया दूध पी लेवेगी और चीजें उठा लो। माँ के इस सर्वथा अनुचित अन्यायपूर्ण आदेश को अहिल्या नहीं सह सकी। नहीं, हम सब खाएंगी। दोनों पैर पटक पटक कर वह सतर्क दृष्टि से बिस्कुट की प्लेट को देखती रोने लगी। हाँ हाँ, हम बेबी के लिए बहुत सारी मिठाई भी लाएंगे, महाराज ने कहा और प्लेट थमा दी। आग्नेय दृष्टि से अहिल्या को देखती nandi चुप रह गई। महाराज चला गया तो उसने अहिल्या को डपट कर कहा, कंगली छोकरी जैसे कभी कुछ खाया ही नहीं है, सबके सामने इज्जत उतार लेवे है छोरी। ए मरी कैसी भकोस रही है, अभी अभी तो भैया ने स्टेशन पर दालमोट ले दी हैगी।
माँ को अहिल्या ने ऐसी दृष्टि से देखा जैसे उसकी दृष्टि में संसार में सबसे बड़ी मूर्खा वही थी। हाँ फिर मामा ने दाल मोट ले दी थी, बिस्कुट थोड़े ही ना ले दिए थे। आहा, इनके बीच मीठा भरा हैगा, मुन्ना चुन्ना और दीपा आएंगे तो धुत्ता दूंगी सालों को। अंगुलियां चाटती अहिल्या कल्पना के उस स्वर्ग के सिंहासन पर बैठी बिस्कुट खा रही थी, जहां उसकी मामी और उसके चुन्ना मुन्ना दीपा सतृष्ण दृष्टि से बिस्कुटों की उस भाग्यशाली राजकुमारी ही को देख रहे थे। महाराज कलई के गिलास में nandi के लिए चाय लेकर आया तो वह बिस्कुट की प्लेट साफ कर चुकी थी। चाय रखकर महाराज जाने लगा तो अहिल्या के धैर्य का बांध टूट गया। उसने इसी आशा में द्रुतगामी स्पीड से बिस्कुट साफ किए थे कि यह आदमी मिठाई लेकर आएगा। उसके हाथ ने मिठाई नहीं देखी तो उसने अपने अधीर चित्त को मन ही मन आश्वासन दिया कि अब वह जेब से पुड़िया निकालेगा। पर जब वह कोरे ही हाथों लौट गया तो उसने पुकारा, ए आदमी, मिठाई क्यों नहीं लाए? बोलो, झूठ क्यों बोले? अब देखना भगवान जी तुमको गनैल बना देंगे। उस सर्वथा मौलिक शाप का दुरूह अर्थ न समझकर परिहास रसिक बूढ़ा खड़ा हो गया। गनैल क्या बिटिया? हाय राम, कैसा आदमी है रे, गनेल भी नहीं जानता। देखो सींग निकालकर ऐसे रेंगता है। अहिल्या जमीन पर दो अंगुलियां सिर के पास उठाकर रेंग रेंग कर बताने लगी थी कि दरवाजा खोलकर कर्नल आ गया। अहिल्या सहम कर फिर माँ के पास खिसक आई और फुसफुसाकर बोली, बाप रे बाप अम्मा, फिर वही कनकट्टा आ गया, अब के जरूर कान काटेगा। दोनों हाथों से कानों की सुरक्षा का उचित प्रबंध कर वह माँ के आंचल के नीचे दुबक गई। महाराज भी चुपचाप खिसक गया। देखता हूँ लड़की को भी अपनी ही तरह जंगली बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। एक दो दिन ही में स्कूल भेजना होगा। अहिल्या सांस रोके कान पर हाथ धरे सुन रही थी। देखो nandi, बहुत दिनों बाद पति के मुख से अपना नाम सुनकर nandi का हृदय आनंद से धड़क उठा। शायद अब कर्नल अपने अनुचित दुर्व्यवहार के लिए उसे क्षमा मांगेगा। मन ही मन nandi पति पर पसीज कर क्षमा दान देने को भी तत्पर हो गई, पर तीर की तरह कर्नल के कठोर शब्द उसकी छाती पर लगे। मुझे अक्सर दौरे पर बाहर रहना पड़ता है। रात आधी रात मेरे कमरे में दसियों तरह के मिलने वाले आते रहते हैं। तुम्हें इसी कमरे में रहना होगा। मेरे किसी काम में तुम दखल नहीं दे सकोगी। अगर इस समझौते के लिए तुम तैयार हो तो शौक से रहो। तीन चार दिन बाद इस बिगड़ैल छोकरी को बोर्डिंग स्कूल में डालना होगा। मैं आज ही एक अंग्रेजी स्कूल को लिख रहा हूँ। कल दर्जी आकर इसके कपड़े तैयार कर देगा। हाथ के सिगार का जला टुकड़ा फेंक कर कर्नल जाने लगा तो अहिल्या, जो पहले से ही बड़े मनोयोग से थूक का बम गोला तैयार कर रही थी, तनकर खड़ी हो गई और थूक कर कर्नल की ओर थूक कर बोली, मैं नहीं जाऊंगी स्कूल, नहीं जाऊंगी। और फिर भागकर मां की गोदी में सिर डालकर जोर जोर से रोने लगी। संध्या होने तक nandi के कमरे में सामान लगाकर बड़ा पलंग डाल दिया गया था। गद्दे पर चौखानी चीकट सी चादर को बड़े यत्न से लपेटकर उड़िया महाराज प्रभाकर ने एक कोने में रख दिया। तकिए पर चढ़ा सफेद लट्ठे का तकिया गिलाफ मैल से अपना श्वेत चोला कब का छोड़ चुका था। उस पर नीले पीले और चटक लाल रंगों से लिखा था गुड नाइट, जिसे nandi ने रात भर बैठकर काढ़ा था। कड़वे तेल डले सिर के निरंतर सहवास से कढ़े फूलों का गुच्छा और अंग्रेजी के शब्द पीले पड़ गए थे। उस गिलाफ को उतारकर प्रभाकर ने एक धुला चीनिया कढ़ाई का गिलाफ चढ़ा दिया। रजाई का मार्किनिया गिलाफ उतारने लगा तो उसका माथा दुर्गंध से चकरा गया। स्थान स्थान पर पानी के धब्बे थे, जिन पर लिहाफ का कच्चा गुलाबी और हरा रंग छूटकर लग गया था। पानी गिर गया लगता है माँ जी, धोबी को डाले देता हूँ, बड़े विनयपूर्ण स्वर में महाराज ने कहा। तभी अहिल्या दुष्टता से मुस्कुराकर बोली, पानी नहीं है, हम पेशाब किए हैं। प्रभाकर ने उस दुर्दांत बालिका की ओर देखा। न जाने कैसी ममता से उसका बूढ़ा हृदय भर आया। उसकी अपनी बिटिया भी ऐसी ही थी। आज होती तो उसके बच्चे भी हो गए होते। गिलाफ उतारकर उसने बिस्तरे की शिकन दूर की और नम्र स्वर में बोला, माँ जी रात का खाना क्या होगा? आज तो मेरी एकादशी है, मैं तो फल खाऊं हूँ, सो ही ले आइयो। nandi ने अनिच्छा के स्वर में कहा, हम तो सब खाएंगी, पूड़ी पापड़ रायता चटनी और क्या नाम से अचार मुरब्बा। अहिल्या उन्हीं वस्तुओं का नाम गिनाने लगी जो उसे कई दिनों से नसीब नहीं हुई थी। चुप कर मरी, बकर बकर कर दिमाग चाटे हैं। एक टकोरा मारकर nandi ने उसे चुप कर दिया, पर वह माँ के हाथ की मार की आदी हो गई थी। पूड़ी रायता पापड़ और क्या नाम कहे हैं, कचौड़ी मरती, अच्छा सब कुछ लाना, हम सब खाएंगी। तू क्या खाएगी बत्तो? वह समय की चपेटों से बुरी तरह जर्जरित एक भयानक आकृति की गुड़िया को छाती से लगाकर पूछने लगी, क्या खाएगी मेरी बिट्टो? मामी ने मारा है, चुपा चुपा। चुमकार कर वह बोलती जा रही थी, अब हम तेरे बाबूजी के पास जाएंगे। अच्छा बत्तो। उतारे गिलाफ का दुपट्टा ओढ़कर वह क्षण भर में मंझी पुरखिन बनकर हाथ मटका मटका कर बोलने लगी, मेरी मामी को ले जाए बाग, हम अपनी बत्तों को मोटर ले देंगी। स्वगत भाषण ने महाराज को परिस्थिति स्पष्ट कर समझा दी और कुछ ही क्षणों में नौकरों के सागर पेशे में हवा की भांति यह समाचार फैल गया कि मायके के दुर्व्यवहार से ऊबकर मांझी स्वामी द्वारा परित्यक्ता होने पर भी आ गई हैं, पर साहब अभी भी बहुत नाराज हैं। चलो अब दिन रात की दावतों और पीने पिलाने वालों से तो छुट्टी मिली, नौकरों ने कहा, पर छुट्टी मिली नहीं। जिस निर्विकार भाव से nandi ने आप ही अपने दुर्भाग्य का वर्ण कर लिया, वह वास्तव में स्तुत्य था। वह दिन भर अपने कमरे में बैठी रामायण पढ़ती। सड़क की ओर ही खिड़की खुलती थी, उसी से छन छन कर जाड़े की गुलाबी धूप पूरे कमरे में आकर बिखर जाती। सड़क के दोनों ओर हरे के वृक्षों की कतार की कतार थी। सड़क के पास ही एक बोर्ड पर लिखा था, हरीत की बागान लेन। दिन भर बग्घी, मोटर और भीड़ भाड़ का तांता लगा रहता। सामने एक वृहद छात्रावास था। हंसती खिलखिलाती रंगीन छात्राओं का दल भोर होते ही पक्षियों का सा गूंजन कर उठता। एक ही महीने में nandi उस परिचित दृश्य को देखने की अभ्यस्त हो गई। कर्नल को अचानक एक माह के लिए बंबई जाना पड़ा। अहिल्या को स्कूल भेजने का प्रसंग भी शायद अपने कार्यरत जीवन में कर्नल भूल गया था। कुछ ही दिनों पहले एक नितांत अपरिचिता प्रतिवेशिनी ने nandi के शुष्क जीवन में रस घोल दिया था। एक दिन वह अपने कमरे में बैठी अहिल्या की चोटी गूंथ रही थी कि पर्दा खोलकर एक छिपछिपी गढ़न की सुंदरी सी किशोरी आ खड़ी हो गई। निकट आने पर nandi ने देखा कि वह किशोरी नहीं, चौबीस पच्चीस वर्ष की तरुणी थी। पान और दोक्ते से उसके दोनों होंठ रंगे थे। मांग में गाढ़े सिंदूर की रेखा थी। दोनों हाथों में शाखा और सोने की कई गाछा चूड़ियां थीं। चौड़े लाल पाड़ की धोने खाली डोरियादार साड़ी का घूंघट सा खींचकर उसने झुककर nandi को प्रणाम किया तो मुखरा अहिल्या जोर जोर से ही पूछ उठी थी, माँ कौन है ये? अम्मा कौन है ये? आह की मिष्टी, हम तुम्हारा मासी को आपकी प्रतिवेशनी शांति हूँ दीदी, मल्लिक बाबू की पत्नी। कई दिनों से आपसे मिलने को तड़प रही थी, पर सुना साहब यहीं थे, इसी से नहीं आई। nandi की आंखों में शांति का हंसमुख चेहरा बस गया। कलकत्ते की चौड़ी सड़कों पर भागती ट्राम गाड़ियां, हर्रे के पेड़ और धुएं से काला कलकत्ते का मैला सा आकाश, सब कुछ अब nandi को बासी लगने लगा था। शांति थी एकदम ताजी कुंदकली। शांति का मायका लखनऊ में था, इसी से वह साफ हिंदी बोलती थी। शांति की बिटिया लखनऊ अपनी नानी के पास ही रहती थी। एक छोटा पुत्र था, उसी को लेकर वह दिन भर nandi के पास बैठी रहती। दीदी, तुम अपने साहब के कमरे में क्यों नहीं सोती? एक दिन शांति ने उससे पूछ लिया। अपनी आहत गीली दृष्टि झुकाकर nandi चुप रह गई। उसके पास इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं था। बारामदा झाड़ने वाली चारूबाला, उड़िया प्रभाकर, गोरखा दरबान, क्या इन सब की दृष्टि में वह यही मूक प्रश्न नहीं देख चुकी थी? सबको उसकी आहत दृष्टि का मौन उत्तर ही मिला था। उसे कलकत्ते आए एक माह से भी ऊपर होने को था और वह कर्नल को केवल एक ही बार देख पाई थी। एक बड़े से कमरे में कहीं बाहर से आकर भटक गई फंसी गौरैया की ही भांति वह इधर से उधर फड़फड़ाती थी, पर बाहर जाने का मार्ग ही नहीं था। एक दिन वह कमरे की खिड़की पर बैठकर गाड़ियों का आना जाना देख रही थी कि नित्य की हाँक लगाकर गले में ट्रे बांधे फेरी वाला खड़ा हो गया। चाय, क्रीम चाय, पोमेट चाय, मायार की लीप कांट चाय। और अहिल्या मचल गई कि वह फेरी वाले से कुछ लेगी। फेरी वाले के जादू को भी फीका करता हुआ एक और जुलूस सा चला आ रहा था। अहिल्या अपनी जिद भूलकर उसे ही देखने लगी। बैंड बाजे के साथ एक बहुत बड़ी तंबूनुमा काठ की पहिएदार गाड़ी पर आशा लता बीड़ी सुंदरी का विज्ञापन चला आ रहा था। आगे आगे लचीले शरीर को नचाती रंग पाउडर से पुती एक नाचने वाली गा रही थी। रिम के झीम के चिवड़ा मुड़ी खाए, जानी ना बालिका कौन पथे जाए, दादा कौन पथे जाए, आमार नाम थी आशा लता, ताई की जानो ना, एक पाइशार बीड़ी खे देखो ना, ओ दादा खे देखो ना। nandi के ना कहने तक अहिल्या चट से मेज पर रखा अधन्ना लेकर छू हो गई। दुर्भाग्य से कर्नल उसी समय अपनी राजसी ब्यूक में बंबई के दौरे से लौट रहा था। उसके पार्श्व में उसका ड्राइवर बैठा था और पीछे की सीट में थे उसके सेक्रेटरी सरकार बाबू। कर्नल को बीड़ी सुंदरी की विराट देह को पार करके कार निकालने में असुविधा हुई। ब्रेक देकर कार रोकी तो थक रह गया। नंगे पैर, बाल भूतनी से फैलाए जूट की हरी सुत्तन और लाल फ्रॉक पहने उनकी राजकन्या नाड़ा लटकाए आशालता बीड़ी खरीद रही थी। ड्राइवर बड़ा ही सोस व्यक्ति था। अभी अभी कुछ देर पहले स्टेशन पर ही कर्नल ने उसे बिना स्त्री की वर्दी पहनकर आने के लिए बुरी तरह लताड़ा था। कर्नल को लगा कि बिटिया को पहचान कर हरामखोर मूछों ही मूछों में हंस रहा था। और सरकार, क्या वह घर जाते ही अपनी पत्नी मल्लिका से नहीं कहेगा? क्रोध से दांत पीसता वह अपनी बारादरी पर ही उतर गया। सरकार को वहीं से घर भेज दिया और धड़धड़ा कर सीढ़ियां चढ़ गया। nandi को पति के आने की सूचना मिल गई थी। वह अभ्यर्थना के लिए कर्नल के कमरे के बाहर ही खड़ी थी। कर्नल ने उसे वहीं पर चीर कर धर दिया। क्यों जी, तुमसे इतना भी नहीं होता कि लड़की को सड़क में जाने से रोक सको? अभी अभी इतने कपड़े सिलवा कर दिए हैं, क्यों नहीं पहनाए? पहनाए तो थे, लाल फिराक ही तो पहने थी लौंडिया, और उसके नीचे तुमने जो हरी सलवार पहनाकर एकदम गार्ड की झंडी बना दिया उसे। गंवार ही नहीं जंगली हो एकदम। बीड़ी खरीद रही है छोकरी, मेरी इज्जत का तो ख्याल किया होता।
nandi रोती सिसकती अपने कमरे में गई। बीड़ी को उल्टा सीधा चबाकर किसी प्रकार से भी स्वाद न पाकर अहिल्या उसे नोच नोच कर कमरे में बिखेर रही थी कि nandi ने लपक कर उसे चांटा धर दिया। पति का क्रोध संतान पर निकालना स्त्री जाति का स्वभाव सिद्ध अवगुण है। और जाएगी छोकरी, ले ले मर जा, और ले ले, तुझे माता निकले, तेरी ठठरी उठे। उस अमानुषिक रूप से वह उसे कूटने लगी। नन्ही अहिल्या के रुदन से कोठी गूंज उठी और कर्नल कार निकालकर फिर चला गया। फूहड़ पत्नी की गालियां उसके कानों में गोलियां सी दाग रही थी। उस दिन वह रात भर नहीं लौटा और दूसरे दिन दो बजे बहुत सारे रेडीमेड कपड़ों से सूटकेस भरकर उसने अहिल्या को बुलवा भेजा। nandi जप कर रही थी। जप के बीच वह बोलती नहीं थी। फुसलाकर प्रभाकर ने अहिल्या को गोदी में उठा लिया और बाहर लेकर चला गया। जब कर nandi उठी तो अवाक रह गई। अहिल्या का हुलिया ही बदल गया था। यह तो कोई मेम की बिटिया थी। उत्कोच से सयानों को ही नहीं, नन्हे सरल बच्चों को भी और सुगमता से लपेटा जा सकता है। अहिल्या ने एक बड़ा प्यारा गुलाबी फ्रॉक पहना था। हाथ में उसी के कद की जापानी गुड़िया थी। अपने फर लगे दामी लाल ओवरकोट के गुदगुदे कॉलर में गाल घिसकर वह बोली, अम्मा देखो तो कैसा मुलायम है, हम घूमने जा रही हैंगी मोटर कार में प्रभाकर दादा के साथ। अबेर मत करियो प्रभाकर, ठंड हैगी। प्रभाकर की आंखों में उसके प्रति असीम करुणा का सागर उमड़ रहा था, यह nandi नहीं देख पाई। बड़ी रात तक प्रभाकर नहीं लौटा तो उसका माथा ठनका। बड़ी देर बाद प्रभाकर लौटा और सिर झुकाकर nandi के सामने खड़ा हो गया। बिटिया कहाँ है प्रभाकर, बड़ी देर कर दी। माँ जी, बिटिया तो मद्रास गई साहब के साथ, वहीं स्कूल में पढ़ेगी। अपराधी प्रभाकर की आत्मा उसे धिक्कार रही थी। उसने पहले ही मालकिन को सूचना क्यों नहीं दे दी। चकराकर धप से nandi कुर्सी पर ही दोनों हाथों से चेहरा ढांक कर बैठ गई। चुपचाप जाकर प्रभाकर शांति को बुला लाया था, पर उस दिन वह एकांत चाहती थी। उसकी अहिल्या, जिसकी ममता का आधार लेकर उसने अपनी दुर्दिन की घड़ियां काट ली थी, उससे छीन ली गई थी। दीदी, छुट्टी में तो घर आएगी, धीरज रखिए, भगवान सबकी सुनता है। शांति ने कितना समझाया। मेरी कब सुनी हैगी भगवान ने, हाय मरी बिलबिला रही होगी। nandi बिलख उठी। बेचारी क्या जानती थी कि बच्चों का सरल मन हर मजबूरी से बड़ी सुगमता से समझौता कर लेता है। थोड़ी देर को उसने अम्मा को याद किया था।
पर दूसरे ही क्षण वह नई गुड़िया को छाती से लगाकर ट्रेन के हिचकोलों में सो गई थी। उसके गुलाबी कपोलों पर चॉकलेट के दाग सन गए थे। भागती रेलगाड़ी से कोसों दूर अंधेरे कमरे में उसकी अभागिनी माँ पागलों की तरह कभी उसकी नन्ही तकिया को उठाकर छाती से लगा रही है, कभी उसकी परित्यक्त निर्जीव गुड़िया को उठाकर चूम रही है। यह वह क्या जानती थी? कर्नल अपनी सोई पुत्री को देख रहा था। आश्चर्य था कि बच्ची के चेहरे का कहीं भी माँ के नैन नक्श से मेल नहीं था। यदि होता तो शायद कर्नल उसकी ओर देख भी नहीं सकता था। nandi के प्रति उसे ऐसी नफरत न जाने क्यों थी। न वह इसकी कोई कैफियत पाता था, न पाना चाहता ही था। काश nandi में कहीं भी उसके सामाजिक स्तर को ग्रहण करने की गुंजाइश होती। जब कभी कर्नल उसे अपनाने का, उसे सुधारने का संकल्प लेकर आगे बढ़ता, अपने फूहड़ पहनावे और बोलचाल के हथियार से वह उसे दूर ढकेल देती। कर्नल ने अब सोचना ही छोड़ दिया था, किंतु पुत्री के भविष्य को वह किसी भी प्रकार nandi के हाथों सिरजे जाने के लिए नहीं छोड़ सकता था। इसी से उसने अविलंब uttarakhand के कॉन्वेंट स्कूल में उसे भर्ती कर दिया। मदर मारिया ने बड़े प्यार से उसे गोदी में लिया तो वह दांत काटकर रोती भागने लगी। लाल लाल गोरे से चेहरे वाली ऐसी मेम उसने कभी देखी नहीं थी। उस पर काला झब्बा और हुड देखकर वह डर गई, पर मदर ने हंसकर उसे प्यार से फिर बुलाया और वह डरती डरती मदर के पास आ गई। मदर की नीली आंखों के स्नेह और करुणा ने कैसे कैसे जंगली और उद्दंड बच्चों को जीत लिया था। आप चिंता न करें मिस्टर पांडे, आपकी पुत्री यहाँ पर बड़े आराम से रहेगी। निश्चिंत होकर कर्नल लौटा तो उसने nandi को बुलवा भेजा। सूजी आंखें, लाल नाक और विषाद की साक्षात मूर्ति देखकर उसकी घृणा ने फिर सिर उठा लिया। nandi, रो धोकर कोई लाभ नहीं। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि जिस स्कूल में मैंने अहिल्या को डाला है वहाँ का एक महीने का खर्चा ही दो सौ रुपये माहवार है। तुमसे मैंने पहले ही कह दिया था कि तुम मेरे किसी भी काम में दखल नहीं दे सकोगी। एक बात और है, कल मैंने कुछ लोगों को खाने पर बुलाया है। जब तुम नहीं थी तो बात दूसरी थी, पर जब यहाँ हो तो तुम्हें दावत में भी आना पड़ेगा। देखो nandi, दावत में अगर तुमने किसी तरह का पाखंड दिखाया या कच्ची पक्की रसोई का बवेला उठाया तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। बगुला के पंख कैसे बिछौने पर कर्नल अधलेटा दाढ़ी बना रहा था। आज nandi ने पहली बार kolkatta आकर पति को उजाले में देखा था। आंखों के ऊपर का मांस उभर कर फूला फूला सा झूल रहा था। चेहरे पर, शरीर पर किए निर्मम अत्याचारों की स्याही सी फूक गई थी। चेहरा अभी भी भरा भरा था, पर अब उस चेहरे पर स्वास्थ्य की लाली नहीं, नशे की तमतमाहट थी। समझ गई ना, ढंग से कपड़े पहनकर आठ बजे मेरे कमरे में आ जाना। कपड़े हैं या नहीं? पहली बार पति ने उसके कपड़ों की सुधि ली थी। वर्षों के उपालंब आंखों से बरस न पड़े, यही सोचकर वह चुपचाप उठकर अपने कमरे में चली आई। जहां एक और कर्नल के राज्य में अशर्फियों की लूट थी तो वहां दूसरी ओर nandi के लिए कोयलों तक में सील मोहर लगी रहती थी। पति का रत्नकोष उस बेचारी के लिए बंद ही रहता। एक और रुपया पानी की तरह बहाया जाता था, पर गृह स्वामिनी की कमर में चाबी का एक निरर्थक गुच्छा ही झूलता था। nandi के रिक्त बटुए का मुंह सदा भिखारी के हाथ की भांति ही फैला रहता। स्त्री के लिए हाथ में पैसा ना रहना जीवन का सबसे बड़ा अभिशाप है, क्योंकि नारी स्वभाव से ही उदार होती है, परिस्थितियां ही उसे कृपण बनाती हैं। किंतु पुरुष रहता है स्वभाव से ही कृपण, परिस्थितियां ही उसे उदार बनाती हैं। कभी कभी मायके से ही तीज त्योहार के पैसे आते तो वह लुका छिपा कर रख देती। भैया के कई पत्र आ गए थे। बहन उन्हें बार बार अपने सुख और समृद्धि का ही समाचार देती। ससुराल में कैसा ही कठोर संघर्षमय जीवन हो, कितना ही आर्थिक अभाव हो, nandi किसी भी प्रकार अपने दुख के स्वर को कर्कशा भाभी के कानों तक नहीं पहुंचने देती थी। बक्स खोलकर उसने एक नीली कश्मीरी सिल्क की साड़ी निकाली। उसके भैया ने एक काश्मीरी फेरी वाले से ही उसे तीज पर खरीद कर दी थी। आज तक उसने कभी पहनी भी नहीं थी। बिना स्त्री की गुड़ी मुड़ी सी साड़ी के साथ काले साटन के जरी पट्टी ब्लाउज में वह कितनी फूहड़ लग रही थी, वह बेचारी क्या जानती। पर ठीक समय पर शांति ने आकर उसे बचा लिया। नहीं दीदी, इन कढ़ी साड़ियों का तो अब रिवाज ही नहीं रहा। रुको, मैं अभी अपनी एक साड़ी ले आती हूँ। तुम्हारी दावत में तो कलकत्ते की एक से एक फैशन की परियां आएंगी। भागकर शांति अपनी एक नीलांबरी साड़ी ले आई। चौड़े सुनहरे पाड़ को ढंग से माथे पर डालकर शांति ने nandi का परिपाटी से जूड़ा बनाया। आधे ललाट को सिंदूर के रुपए के आकार के टीके से nandi मनहूस बना डालती थी। शांति ने छोटी सी बिंदी लगाई, मांग भरी और अपना ही एक हल्के आसमानी रंग का जरी का ब्लाउज पहना दिया। कानों में अपने ही कटकी सुनार के बनाए कान पाशा लटका दिए और गले में डाल दिया गिन्नी हार। कौन कहेगा यह वही nandi है जो कुमाऊं की एक वस्त्रा होकर खाना पकाने की परंपरा को ना त्याग सकने के कारण एक मैली सी पतली धोती में सुमेरु युगल स्तनी बनी फूहड़ सी चौके में ही घुसी रहती थी। आहा दीदी, देखो केमोन मानिएछे।
गर्व से शांति उसे देखने लगी। प्रभाकर बुलाने आया तो बूढ़ा भी कुछ क्षण को हतप्रभ सा हो गया। nandi पति के कमरे में गई और कर्नल भी उसे आश्चर्य से देखने लगा, जैसे आज वह अपनी पत्नी को पहली बार ही देख रहा था। देखो nandi, सबसे नमस्ते कहना और बोलना मत, मेरा मतलब है कम बोलना। मेरे एक मित्र आएंगे, मिस्टर सिवलस्टन, अंग्रेज हैं, उनकी मेम भी आएंगी, उनसे हाथ मिलाना होगा। ऐसे देखो। nandi का हाथ पकड़कर उन्होंने हिला हिलाकर दिखाया। पति का स्पर्श पाकर nandi के हृदय में बिजली का सा झटका लगा। कैसी भूल थी उसकी। वह तो सोच रही थी कि पति की ममता उसने त्याग दी है। बहुत दिन पहले अहली उसकी गोद में एक गुलाब का फूल डाल गई थी। सुबह वह सुख सागर पढ़ने लगी तो उसी गुलाब की सूखी पंखुड़ी उसके हाथों में आ गिरी। उन दिनों उसने फूल लेकर सुख सागर ही के पृष्ठों के बीच दाब दिया था। उस सूखे गुलाब को देखकर अहिल्या की स्मृति सजीव हो उठी। उसी सूखे गुलाब की पंखुड़ियों की भांति उसके पति और पुत्री के मोह की पंखुड़ियां भी सूख गई थी। दिन पर दिन उसके व्रत और अनुष्ठान बढ़ते जा रहे थे। कभी वह बेलूर मठ चली जाती और कभी चली जाती स्वामी चिन्मयानंद के आश्रम में। आश्रम क्या था, एक पुराने खंखड़ मंदिर के प्रांगण में ही अवधूत बूढ़े बाबा रहते थे। उनके पास जाकर nandi के दग्ध हृदय को कितनी शांति मिलती थी। चिन्मयानंद को वह अपने मायके से जानती थी जब वह छोटी सी बच्ची थी। बाबा रामकृष्ण आश्रम के स्वामी जी के साथ स्वामी जी उसके भैया के पास आते थे। कई कई बार वह उनके कमंडलू का विचित्र सा टोपा पहनकर भाग जाती थी और वे उसे लाठी लेकर मारने का उपक्रम करते घर भर का चक्कर लगाते थे। कलकत्ते में अचानक एक दिन उन्हें देखकर nandi आनंद से रो पड़ी थी। जब nandi ने अपने पति के विचित्र व्यवहार की बात बतलाकर संन्यास दीक्षा देने का आग्रह किया था तो वे गंभीर हो गए थे। देखो बेटी, तुम अभी जवान हो, तुम्हारे पति हैं, संतान है, तुम्हें संन्यास और वैराग्य से कैसा लगाओ। जा भाग जा, खबरदार जो अब यहाँ आई, घर जाकर गृहस्थी में अपना चित्त लगा। फिर भी nandi जिद करती रहती। एक दिन वह गई तो बाबा जी की कुटिया खाली थी। बाबा तो बद्रीनाथ गया माई। एक शिष्य कुटी को झाड़ बुहार कर अपने लिए साफ कर रहा था। सोच विचार के उधेड़ बुन में वह एक कोने में चुपचाप बैठी थी। अतिथियों के आते ही उसे अभ्यर्थना करने द्वार पर जाना होगा, यह उसे कर्नल समझा चुका था। घर से कार का शब्द हुआ और वह उठ गई। कितने सारे अतिथि थे। रंगीन रेशमी वस्त्रों की सर्रफर, गहनों की चमक दमक, ओठों और गालों के रंग की लाली देखकर सरला nandi बौरा सी गई। कभी वह किसी मेम से टकरा जाती, कभी किसी साहब से। सब आ आकर लंबे चौड़े दीवान खाने की असंख्य गद्दीदार कुर्सियों में धंस गए। पति की कुर्सी के पास ही एक खाली सोफे पर nandi बैठ गई। कैसा आश्चर्य था कि इतने सारे विचित्र लोगों के बीच आकर भी उसे किसी प्रकार का भय नहीं हो रहा था। उसके चेहरे पर किसी झुंझलाहट या क्षोभ की रेखा भी नहीं उभरी थी। मन ही मन वह स्वामी जी का ध्यान कर रही थी। पास ही बैठी रंगी पुती छिछोरी आकृतियों में भी उसे स्वामी जी का शांत गंभीर झुर्रीदार चेहरा ही उभरता नजर आ रहा था। पति के रंगीले संसार में होकर भी वह जैसे वहां नहीं थी। उसकी आत्मा वासना और विकार से बहुत ऊपर उठ गई थी। इतने ही में किसी का स्पर्श पाकर वह चौंकी। नमस्कार, मैं मल्लिका हूँ। कहिए कैसा लग रहा है कलकत्ता? nandi ने चेहरा घुमाया और मल्लिका सरकार को सांप सा सूंघ गया। बाप रे, कैसी अद्भुत दृष्टि है इस सात्विकी चेहरे की। लगता है पलक मारते ही सब जान गई है। पर छी छी, कैसी बेतुकी जोड़ी है। कहाँ अंग्रेजी लिबास और भाषा का धनी कर्नल, कहाँ ये फूहड़ पत्नी। रंग ही गोरा हो जाने से तो सुंदरी नहीं कही जा सकती। मन ही मन मल्लिका सोच रही थी। ठीक है, पर मुझे तो बहुत पसंद नहीं आया कलकत्ता, कहकर nandi ने एक बार उसकी ओर फिर देखा। तो यही है मल्लिका। उसके विषय में nandi बहुत कुछ सुन चुकी थी, शांति से, प्रभाकर से, चारू से, पर आज अपनी आंखों से भी देख लिया। पान दोगते से उसके विलासी अधर टुक टुक लाल थे। काजल से आयत कर्ण चुंबी नैनों के कुटिल कटाक्ष बार बार कर्नल को ही ढूंढ रहे थे। नीली साड़ी पर जरी का चमकता पल्लू बिजली की नीली रोशनी में झिलमिला रहा था। हाथ के बटुए को हिलाती वह उठ गई। अच्छा मिसेस पांडे, थोड़ा ताश खेलाऊं, फिर आपसे बातें होंगी। उठकर वह दूर नहीं गई, कर्नल की मेज पर ही उचक कर बैठ गई और बड़ी आत्मीयता से उसकी ताश की गड्डी हाथ में लेकर पत्ते देखती हुई nandi की ओर देखकर मुस्कुरा दी। एकाएक nandi का चित्त खिन्न हो गया। संसार में कौन ऐसी पत्नी होगी जिसका हृदय अपने पति के पास में बैठी सौत को देखकर खिन्न नहीं होता। और मल्लिका सरकार उसकी सौत ही तो थी। राखाल सरकार उसके पति के प्राइवेट सेक्रेटरी थे, बड़े ही नम्र और मिष्ट भाषी। पहले पहल उन्हें nandi ने बंगले पर ही देखा था। फिर एक दिन वह शांति से उनके स्वभाव की प्रशंसा कर रही थी कि शांति उबल गई। खाक सज्जन पुरुष है, हिंजड़ा है, अहमक पुरुष होता तो क्या अपनी पत्नी को, कहकर वह जीभ काटकर चुप हो गई थी। पर कस्में दिलवाकर nandi ने उससे सब बातें उगलवा ही ली थी। मल्लिका राक्षसी है दीदी, जैसे भी हो अपने साहब को बचाना ही होगा आपको। साहब ने कितने सारे गहने गढ़वा दिए हैं, हुगली के पास बहुत बड़ी दुमंजिला कोठी भी बनवा दी है। बच्चे हैं नहीं, सास को मार पीट कर काशी भगा दिया है। एक नंद थी, उसे भी ब्याह दिया है। जब से सास ने काशीवास लिया खूब गुलछर्रे उड़ाती है ससुरी। पता नहीं क्या देखा साहब ने, तुम्हारी जूती की नोक के बराबर भी नहीं है।
पर पुरुष को क्या केवल नारी का सौंदर्य ही बांधता है? कभी सुंदरी पत्नी पति को वश में नहीं कर पाती और कभी काली कलूटी चुड़ैल सी बदशकल स्त्री भी सुंदर पुरुष को अपने काले चरणों का दास बनाकर छोड़ देती है। इकहरे बदन की मल्लिका के चेहरे में सिवाय दो बड़ी बड़ी धनुष सी खिंची आंखों के अलावा और कुछ भी नहीं था, किंतु उन्हीं दो रसीली आंखों ने उसके मादक यौवन की बागडोर संभाल ली थी। उस चंचल मुखरा रमणी के कटाक्षों में, हंसी में, आचरण में कहीं भी संयम का अंकुश नहीं था। बार बार कुशलता से वह झीने आंचल को अपने कांधे से जानबूझकर गिरा गिरा देती और त्रसित चातकी की दृष्टि से कर्नल को ही अपनी मुग्ध चावनी में बांधकर गर्व से nandi की ओर देखकर मूक चुनौती दे डालती। nandi के पति ने कभी उसे ऐसी आंखों से नहीं देखा था। वह मल्लिका की ओर देखता तो आंखों में लाड़ छलक उठता। एक बार तो दोनों में ताश का बंडल लेकर छीना झपटी हो गई और बड़ी ही आत्मीयता के अधिकार से एक झटका देकर मल्लिका ताश लेकर खिलखिलाती दूर भाग गई। nandi स्तब्ध बनी सब कुछ देख रही थी। अपने जिस हृदय को वह शुष्क समझ बैठी थी वह तो अभी भी रस से छलक रहा था। ईर्ष्या से वह कांप उठी। सौतिया डाह से उसकी मांस मज्जा दग्ध कर उठी। एक चपला नारी से पति की सामान्य प्रणय केली देखकर वह कांप उठी थी। दावत बड़ी जोर शोर से रंग में आ रही थी। अभी तक पीने पिलाने का ही दौर चल रहा था। एक एक करके सब नशे में चूर थे। किसी को तन बदन का भी होश नहीं था। nandi आतंकित होकर एक मखमली पर्दे की आड़ में पियानो के पीछे जाकर दुबक गई। वहीं से उसने देखा कर्नल मल्लिका के मुंह में कबाब ठूंसता उसी पर झुका जा रहा था और वह बड़े खिलवाड़ की भंगिमा में इधर उधर मुंह बचा बचा कर निर्लज्ज हंसी हंसती कर्नल को नचा रही थी। नशे में चूर लड़खड़ाते पैरों से मल्लिका के पीछे भागते अपने सौंदर्य भोगी पति पर nandi को सहसा ऐसी घृणा हो आई कि कसकर मल्लिका को और कर्नल को चांटा मारने को वह व्याकुल हो उठी, पर बड़ी चेष्टा से उसने अपने को रोक लिया। खिड़की से ही कूदकर वह अपने कमरे में चली आई और पागल की तरह अकेली ही चक्कर लगाने लगी। अब वह क्या करेगी? जानबूझकर तो मक्खी निकली नहीं जाती। क्या भाई के पास चली जाए? पर भाभी का व्यवहार क्या इतनी जल्दी भूल सकती थी? एक ही उपाय था। पति के लिए अब उसके हृदय में कोई भी भावना शेष नहीं बची थी। रह गई अहिल्या। वह भी अब पिता की ही सगी होगी, माँ की नहीं। अब उसे स्वामी जी के चरणों की पावन धूल ही तार सकती थी। उनके पास एक बाल कटी बंगाली प्रौढ़ा रहती थी। सुना था बहुत बड़े किसी सिविल सर्जन की पुत्री थी। विवाह के बाद पति उसे उसके काले रंग के लिए क्षमा नहीं कर सका था और वह पिता के पास भाग आई थी। पति ने दूसरा विवाह कर लिया था। पिता की मृत्यु हो गई थी। अब वह स्वामी जी के पीछे छाया सी घूमती। उस तापसी के काले चेहरे पर कैसी अद्भुत शांति और संतोष की चमक थी। एक गेरुआ साड़ी पहने वह दिन भर कीर्तन गाती रहती थी। उसी की तरह सिर मुंडाकर गेरुआ वसन पहनकर nandi हृदय के दुख को भुला देगी। सब कुछ छोड़ छाड़ कर वह उसी दिन भाग गई थी, फिर नहीं लौटी। कर्नल भी जिद्दी पत्नी के स्वभाव से परिचित था और nandi भी जानती थी कि उसका दम्भी पति कभी भी उसे लिवाने नहीं आएगा। दोनों में से एक भी झुकना जानता तो ग्रहदाह होने से बच जाता। धीरे धीरे कर्नल के समाज में यह समाचार फैल गया कि मिसेस पांडे ने संन्यास ग्रहण कर लिया है। अब आगे।